हेलो किसान सात्यों इंडियन टेक्निकल फार्मिंग चैनल में आज आपका स्वागत है जहां पर बात होती है केवल और केवल किसान की मेरा नाम दलभीर है और मेरे इस यूटूब चैनल में आपका स्वागत है मेरे इस यूटूब चैनल का नाम इंडियन टेक्निकल फार्मिंग है और आज मैं खित्ती से जुड़ी एक नई वीडियो लेकर आया हूँ और इस वीडियो में आज मैं आपको पॉइनेर पंतारी से चारी स्चारी स्वाइटी की कुछ विशेशता हैं बताता हूँ इस वीडियो को अन तक जुरूर देखे ताकि आपको खिती से जुड़ी से भी जानकारी प्राप्त हो अगर आप चैनल पर नए हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेर, कमेंट वाज चैनल को सब्सक्राइब जुरूर करे ताकि एनने किसानों को खिती स जुड़ी से भी जानकारी प्राप्त हो और आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रही चलो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं आज हम बात करते हैं प्राइटी की नमस्कार दोस्तों इंडियन टेकनिकल फार्मिंग चैनल में एक बार फिर से आपका जुडियो में डूपोंट पॉइनर के द्वार अविक्सित की सर्षों की बहतरिन हाइब्राइड वराइटी पंतारी से चालिस के बारे में विश्तार से बात करेंगे दोस्तों डूपोंट पॉइनर दुनिया के नबद देशों में काम करते हैं और बात में से 1936 से 2099 संदा पॉइनर के लिए वीडियो का जरूर देखें सबसे पहले बात करते हैं पॉइनर पंतारी से चालिस की विश्ताओं की तो इसकी रोग परतिरोदक समता काफी अच्छी है पाड़े में भी यह शुरक्सित रहती है यानि जब बर्प वापाला गिरता है तो दूसरी सुर्ष में पाई जाती है बद्यमवद्यों की होने के काण यह 125-130 दिन में पक्कर त्यार हो जाती है उद्धे के उचाई 160 संटीमेटर से 180 संटीमेटर होती है पैदावार की बात करें तो 12-16 किंटल पर एंकड़ होती है और पत्ती एंकड़ के हिसाब से यह अच्छा उत्पादन देने में यह सक्सम है तेली मातरा इसमें 42 परतिस्तक होती है यानि सबसे दिख तेली मातरा इसमें पाई जाती है तेली मातरा बढ़ाने को लेकर सरसों में सलफर का उप्योग करना अतियां ताव सका है एक अक्टुबर से 10 नॉमबर तक इसकी बुआई कर सकते हैं एक अंक चाहिए दो शिजाईयों में यह पक कर त्यार हो जाती है दोस्तो इस परकार से से 45-46 सरसों के यह वराइटी का फिया अच्छी वराइटी है क्योंकि विपरित प्रिष्टियों में भी यह अच्छा उत्पादन देती है यदि आप इस परकार से खेत किसान से जुड़ी सभ ही मिलते हैं अगली वुडियो में नई जानकारी के साथ और नए टॉपिक के साथ तब तक के लिए